Hello friends, welcome to my channel Dev gk tricks. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 2019 के करंट अफेयर, जो कि जनवरी माह के 42 संभावित और चुने हुए आपके प्रश्न हैं। सभी लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि सर अगर मई में पेपर हो रहे हैं तो कहाँ तक की हम करंट अफेयर कवर कर लें। तो देखो, मई के पहले सिक्स मंथ मतलब कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, देखिए ये आपके जो लगभग पाँच मंथ हैं इन्हीं में बहुत परिवर्तन हुए। आपके दिसंबर में बहुत ऐसी पद मिले हैं किसी को, ठीक है, और आपके जनवरी में है तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आपके मिलते हैं देखने को, ठीक है, और कुछ क्वेश्चन आपके फरवरी माह से होते हैं, और जो संभावित प्रश्न आपके आते हैं वो मार्च से दिवस भी आते हैं, और अप्रैल से आपके क्वेश्चन खूब बनेंगे क्योंकि आपका जो वित्तीय वर्ष है आपका अप्रैल से होता है। इसके कारण कि अप्रैल के पहले की करंट अफेयर बहुत ही अच्छे से आपको पढ़ना होगा। हम आपको यहाँ पर जनवरी माह के सिर्फ दो आपको करंट अफेयर के वीडियो देंगे, और दो में समझ लीजिए कि लगभग आपके 100% अगर जनवरी से पूछे जा रहे हैं तो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो चलते हैं यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और बेहतरीन से बेहतरीन तैयारी आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगी। क्वेश्चन आपका कह रहा है यहाँ पर 24 जनवरी 2019 को लॉन्च संयुक्त राष्ट्र की वैश्विक आर्थिक स्थिति एवं संभावनाएं रिपोर्ट 2019 के अनुसार वर्ष 2019 एवं 2020 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर क्या होगी। ये PCS एग्जाम के लिए बहुत ही बेहतरीन आपका क्वेश्चन है। और जो आपकी ये वैश्विक आर्थिक स्थिति रहेगी ये 2019 और 20 में कितनी आपकी आंकी गई है, तो आपकी क्रमशः 2019 में 7.6 और आपकी 2020 में 7.4% रहने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर करते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। तो याद रखिए कि आपके इलेक्शन भी होने वाले हैं, तो क्वेश्चन आपका पिछली बार भी इलेक्शन के पहले क्वेश्चन ये पूछा गया था, अब भी पूछ सकता है। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस तिथि को मनाया गया, तो आप मनाया जाता है तो आपका 25 जनवरी को, ठीक है, ये मनाया जाता है और मनाया गया भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि I N S Kohassa क्या है, I N S Kohassa है क्या, तो ये आपका अंडमान निकोबार में स्थित भारतीय नौसेना का वायु स्टेशन है। बहुत बेहतरीन आपका क्वेश्चन है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि 22 जनवरी 2019 को वर्ष 2017 का सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया है। तो सोचिए 2017 का जो सरस्वती पुरस्कार है ये 2019 में दिया गया है। ये दिया गया आपके गुजराती कवि हैं आपके सीतांशु यशचंद, ठीक है, सीतांशु यशचंद को दिया गया है ये सरस्वती सम्मान 2019 में। नेक्स्ट कह रहा है आपसे रेटिंग एजेंसी क्रिसिल द्वारा जारी 17 गैर विशेष राज्यों की रैंकिंग में वर्ष 2018 में आर्थिक आर्थिक, सर्वाधिक आर्थिक वृद्धि दर हासिल करने वाला राज्य कौन है? तो आपका ये बिहार है, जो कि ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत दर में सर्वाधिक आर्थिक वृद्धि दर हासिल किया है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि 22 और 23 जनवरी 2019 के मध्य भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित सबसे बड़ा तटीय रक्षा अभ्यास कौन सा रहा है? तो ये आपका तटीय रक्षा अभ्यास रहा है सी विजिल, जो कि 2019 का रहा है सी विजिल। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि माइक्रोसॉफ्ट द्वारा 5 फरवरी अर्थात 5 फरवरी को हुआ था आपका सुरक्षित इंटरनेट दिवस। 5 फरवरी कौन सा? सुरक्षित इंटरनेट दिवस 2019 को जारी डिजिटल सिविलिटी इंडेक्स में भारत की रैंक कितनी रही है? तो ये आपकी सातवीं रैंक रही है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि पंजाब सरकार द्वारा किसे राजकीय जलीय जीव घोषित किया गया है? तो राजकीय जलीय जीव घोषित किया गया आपका सिंधु नदी की जो डॉल्फिन को है, इसको पंजाब सरकार ने राजकीय जलीय जीव घोषित कर लिया है। नेक्स्ट कह रहा है 6 फरवरी 2019 को इसरो के संचार उपग्रह जो कि जी सेट इकतीस का प्रक्षेपण किस प्रक्षेपण यान द्वारा किया गया है? तो ये एरियन फाइव द्वारा प्रक्षेपण किया गया आपका जी सेट थर्टी वन का, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में लाभार्थी किसान के लिए कृषि योग्य भूमि की अधिकतम सीमा कितनी रखी है? ये रखी है दो हेक्टेयर, ठीक है, दो हेक्टेयर। नेक्स्ट कह रहा है संयुक्त अरब अमीरात अर्थात यूएई और सऊदी अरब द्वारा संयुक्त रूप से जारी डिजिटल करेंसी का नाम क्या है? दोनों की आपकी संयुक्त रूप से है, ये डिजिटल करेंसी का नाम है अरबेर, अबेर। ये करंट में आपका क्वेश्चन पूछ सकता है कि यहाँ की जो मुद्रा है वो कौन सी है, तो आपकी अबेर है, ठीक है। और नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि डांडी गुजरात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्रीय नमक सत्याग्रह स्मारक का उद्घाटन कब किया गया? तो ये किया गया आपका 30 जनवरी 2019 को किया गया है, जो कि राष्ट्रीय नमक सत्याग्रह स्मारक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि 29 जनवरी 2019 को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2018 में भारत का स्थान क्या रहा है? तो अर्थात भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में भारत का स्थान 78वां रहा है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्वेश्चन आपका ये बहुत ही समय है कि लोकपाल चयन के लिए खोज समिति किसकी अध्यक्षता में की गई है? तो लोकपाल चयन की जो समिति है तो इसकी समिति ये किसकी अध्यक्षता में है? तो रंजना प्रसाद देसाई, ये आपके पूर्व न्यायाधीश हैं जो कि उच्चतम न्यायालय के हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जारी 2019 में घोषित विश्व का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे कौन होगा? तो विश्व का सबसे बड़ा एक्सप्रेस आपका गंगा एक्सप्रेस होगा, ठीक है। गंगा एक्सप्रेस याद रखना बहुत अच्छा है, ये भारत का आपका है। नेक्स्ट कह रहा है हिंदी भाषा के साहित्य अकादमी पुरस्कार 2018 में चित्रा मुदगल को किस कृति के लिए पुरस्कार दिया गया है? तो चित्रा मुदगल को पुरस्कार दिया गया आपका पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा को दिया गया है, जो कि आपका साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी भाषा के लिए बहुत ही बेहतरीन है। ये साहित्य अकादमी हिंदी भाषा का सर्वश्रेष्ठ आपका ये पुरस्कार आपका है। नेक्स्ट कह रहा है, सत्रहवें गणतंत्र दिवस की परेड में किस झांकी को प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया है? ठीक है तो ये आपका प्रदान किया गया किसान गांधी, अर्थात ये है कौन सी? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद अर्थात इसरो द्वारा प्रस्तुत की गई थी आपकी किसान गांधी, इसको सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है कि किसान ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी, ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी ग्लोबल 500 सूची में विश्व के शीर्ष 100 मूल्यवान ब्रांडों में शामिल भारत का एकमात्र ब्रांड कौन सा है? तो ये आपका टाटा समूह है। और टाटा समूह का जो स्थान आया है ये आपका पूरे विश्व में 100 बहुमूल्य में आपका छियासवां स्थान आपका यहाँ पर आया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है कि वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के अनुसार, वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के अनुसार वर्ष 2018 में विश्व कच्चा इस्पात उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो वर्ष 2018 में विश्व कच्चा इस्पात में आपका दूसरा स्थान रहा है। ठीक है, दूसरा स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वर्ष 2019 में स्वास्थ्य के लिए सबसे बड़ा पर्यावरणीय खतरा किसे माना है? तो स्वास्थ्य के लिए सबसे ज़्यादा पर्यावरण हानिकारक आपकी है वायु प्रदूषण और आपका जलवायु परिवर्तन। जब वायु प्रदूषण होगा तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी और जब ग्लोबल वार्मिंग होगा तो, तो आपकी जलवायु परिवर्तन 100% होगी ही। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि 25 जनवरी 2019 को घोषित पद्म विभूषण पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया? पद्म विभूषण की बात कर रहा है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपका है। तो पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया आपका कितने लोगों को? तो चार लोगों को। ये चार लोग कौन है आपके? तो जीतन भाई हैं, ठीक है, जी तीजन है, ठीक है, तीजन बाई हैं, और आपके दूसरे हैं इस्माइल उमर गुले हैं और जो कि विदेशी हैं आपके, और तीसरे हैं कि अनिल कुमार मणिभाई नाइक हैं, और चौथे हैं आपके बलवंत मोरेश्वर पुरंदे पुरंदरे, ये आपके हैं। इनको अच्छे से याद कर लेना क्योंकि पिछली बार 2000 जो 18 में पद्म विभूषण पुरस्कार दिए गए थे वो तीन लोगों को दिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि 27 जनवरी 2019 को संपन्न ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस की पुरुष एवं महिला एकल स्पर्धाओं की विजेता कौन है? तो देखिए इनकी विजेता आपकी हैं नोवाक जोकोविच। ये आपकी जो ऑस्ट्रेलिया से हैं आपके नोवाक जोकोविच, मतलब कि जो ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस की पुरुष एकल में जीती हैं आपके नो जीता है, ठीक है, ये नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया के हैं। और जो महिला एकल स्पर्धा में जीते हैं ये आपके हैं नाओमी ओसाका जो कि जापान की हैं। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है सत्रहवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर किसे मरणोपरांत अशोक चक्र से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया आपका लांस नायक नजीर अहमद वानी को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि 25 जनवरी 2019 को भारत रत्न से कितने लोगों को सम्मानित किया गया? तो 25 जनवरी 2019 को भारत रत्न सम्मानित होने वाले जो लोग हैं आपके तीन, कौन-कौन आपके हैं? तो ये आपके तीन हैं, जो पूर्व राष्ट्रपति आपके थे प्रणब मुखर्जी और भूपेन हजारिका जो कि आपके मरणोपरांत दिया गया है, और आपके नानाजी देशमुख हैं जो कि आपके मरणोपरांत दिया गया है। ये तीनों पॉइंटों को आपको याद रखना है, अर्थात ये याद रखना है कि जो गणतंत्र दिवस को अर्थात 26 जनवरी को आपके जो भी लगभग जनवरी में पुरस्कार दिए गए हैं वही आपके बेहतरीन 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 क्वेश्चन आपके हैं, और यहीं से क्वेश्चन आपके घुमा के हंड्रेड परसेंट पूछ रहा है इस समय। नेक्स्ट कह रहा है कोची स्थित एकीकृत रिफाइनरी विस्तार परियोजना अर्थात जिसे I R E P की कंपनी द्वारा संचालित की जा रही है। तो ये आपकी रिफाइनरी जो आपकी है विस्तार परियोजना, ये आपकी है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा आपकी स्थापित की जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका कृष्णा सोबती 25 जनवरी 2019 को निधन हो गया, उनका जन्म कहाँ हुआ था? ये पॉइंट और भी या बहुत ही अच्छा है, क्यों? क्योंकि 2000 आपका 18 में इनको पुरस्कार से पुरस्कारित किया गया था, ठीक है। इस कारण से ये क्वेश्चन आपका बहुत बेहतरीन बनता है। और ये जो आपकी हैं, इनका जन्म हुआ था गुजरात में, जो कि संबंध भाग अब पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है, तो यहाँ पर हुआ था। ये पॉइंट आपका बहुत बेहतरीन है, कृष्णा सोबती जो कि 2018 में आपकी इनको पुरस्कृत भी किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है कि आईसीसी अवार्ड 2018 में वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर हेतु प्रदान की जाने वाली जो है कि आपकी ट्रॉफी है कौन सी? सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी किसे प्रदान की गई है? तो ये विराट कोहली को, जो कि आपके भारत के हैं। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि हाल ही में एल आई सी, ठीक है, हाल ही में एल आई सी भारतीय जीवन बीमा निगम द्वारा किस बैंक के इक्यावन प्रतिशत शेयरों का अधिग्रहण किया है? तो ये आपकी है I D B I bank, ठीक है, इसके है जो कि इक्यावन प्रतिशत शेयरों को अधिग्रहण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय प्रवासी दिवस, ठीक है, प्रवासी भारतीय दिवस 2019 का आयोजन किस शहर में किया गया? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका, ये आपका किया गया वाराणसी में, ठीक है। प्रवासी भारतीय दिवस जो कि आपका 9 जनवरी को मनाया जाता है, ये आपका वाराणसी में आपका किया गया है। अब क्वेश्चन यहाँ से एक और बनता है क्या कि पंद्रहवें, ये कौन सा नंबर का था आपका? पंद्रहवां नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस था।
और 2019 के मुख्य अतिथि कौन रहे? तो आपके ये प्रविंद जगन्नाथ हैं, जो कि आपके मॉरिशस के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, मॉरिशस के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि यूनेस्को द्वारा किस शहर को वर्ष 2020 के लिए विश्व की पहली वास्तुकला राजधानी घोषित किया है? बहुत ही अच्छा है और ये यूनेस्को ने घोषित किया है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो ये आपका रियो डी जेनेरियो जो कि ब्राजील में पड़ता है और 2016 की जो रियो ओलंपिक हुए थे आपके यहीं पर हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि 20 जनवरी 2019 को देश के दूसरे रक्षा औद्योगिक गलियारे का उद्घाटन रक्षा मंत्री द्वारा कहां पर किया गया? तो ये आपका रक्षा औद्योगिक गलियारा है और इसका उद्घाटन किया रक्षा मंत्री जी ने कहां पर? आपके तमिलनाडु में किया है। नेक्स्ट कह रहा है कृत्रिम बुद्धिमत्ता जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में पूर्ण बीटेक कोर्स शुरू करने वाला देश का पहला शैक्षणिक संस्थान कौन बन गया है? तो आईआईटी आपकी हैदराबाद बन चुका है, जो कि पूर्ण बीटेक कोर्स आपका करने वाला पहला आपका शैक्षिक संस्थान है। नेक्स्ट कह रहा है लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के लिए नामांकित होने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन सी हैं? तो ये पहली भारतीय एथलीट आपकी हैं विनेश फोगाट, जो कि एक महिला पहलवान है, बहुत ही अच्छी पहलवान है ये। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि वर्ष 2018 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया किसे? यहाँ पर आपका राइट आंसर आपका दिया है योहेई सासाकावा, जो कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के कुष्ठ उन्मूलन हेतु इनको सद्भावना दूत रहे, इनको दिया गया है, ठीक है, गांधी शांति पुरस्कार। ये भी बहुत ही बेहतरीन आपका क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है हाल ही में किस देश ने चंद्रमा पर कपास का पौधा उगाने का दावा किया है? और ये आपका चीन है जिसने ये मिशन को हासिल भी कर लिया है। अर्थात चीन ने है जिसने चांग ई फोर मिशन के द्वारा यहाँ पर कपास का पौधा आपके चंद्रमा पर उगाया गया, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है पहली भारत मध्य एशिया वार्ता जो कि 12-13 जनवरी 2019 कहाँ पर हुई है? तो ये समरकंद जो कि आपका उज्बेकिस्तान में पड़ता है। नेक्स्ट कह रहा है कि जनवरी 2019 में प्रथम फिलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल अवार्ड से सम्मानित किया गया, तो ये आपके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। ये भी आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, लिख कर ले लीजिए। आपके जो हम क्वेश्चन पढ़ा रहे हैं तो यूपी PCS, मंडी परिषद और जितने भी आपके लगे हुए हैं जैसे पुलिस वगैरह है, यहीं से आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पढ़ने को मिलेंगे। आप जब पेपर देने जाना तब इस वीडियो को देख लेना, बस हम आपसे ये नहीं कह रहे हैं कि आप पढ़िए ही, लेकिन जब पेपर देने जाना तब आप जरूर इसको पढ़ के ही जाना, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है आपसे कि मेसेडोनिया ने जनवरी 2019 में अपने देश का नाम बदलकर, ठीक है, देखो मेसेडोनिया ने जनवरी 2019 में अपने देश का नाम बदलकर उत्तरी मेसेडोनिया गणराज्य कर दिया है। उसके नाम का विवाद किस देश के साथ था? तो ग्रीस के साथ ये विवाद था, उसका नाम आपका हो गया उत्तरी मेसेडोनिया। नेक्स्ट कह रहा है आपसे 12 जनवरी 2019 को किस राज्य ने एक परिवार एक नौकरी योजना शुभारंभ किया है? तो हर एक परिवार को एक नौकरी देंगे, ये आपकी सिक्किम राज्य है, ठीक है, सिक्किम। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, राष्ट्रीय युवा दिवस जो कि विवेकानंद के रूप में मनाते हैं उनके जन्म दिवस में, ये किस तिथि को मनाया गया? तो 12 जनवरी को मनाया गया, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि 8 जनवरी 2019 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत कब तक विश्व का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता बन जाएगा? तो विश्व का सबसे बड़ा उपभोक्ता आपका बनेगा वर्ष 2030 तक बनेगा, ठीक है, वर्ष 2030 तक बनेगा। और यहाँ तक हमने कवर किया। आपके कमेंट के लिए क्वेश्चन है, कमेंट ये है कि 10 जनवरी 2019 से आरंभ राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत कितने शहरों को गैर उपलब्धि वाले शहर के रूप में चिन्हित किया गया है? फिर से क्वेश्चन पढ़ लीजिए, कह रहा है 10 जनवरी 2019 से आरंभ राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत कितने शहरों को गैर उपलब्धि वाले शहर के रूप में चिन्हित किया गया है? ऑप्शन आपका है 101, 102, 103, 104। आपको कमेंट करके बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसका दूसरा पार्ट हम बहुत ही जल्दी लाएंगे और अगर इसमें लाइक और शेयर मिलते हैं तो हम बहुत ही जल्दी लेके आएंगे, क्योंकि ये प्रश्न आपके 100% चैलेंजेज क्वेश्चन आपके हैं जो आपके 100% देखने को एग्जाम में मिलेंगे। हमने बता दिया दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल के हम करंट अफेयर दो दो पार्ट लाएंगे, ओनली दो दो पार्ट लाएंगे, बस इन्हीं में आपकी फंस जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।